हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आश्रा करती हों आप सब बहुत ज़्यादा अच्छी होंगे तो स्वागत है आपका एक वाफे से मेरे चैनल उश्या नौलिज हेल्प में तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में आप आज की वीडियो में आप यह जानेंगे कि लड़का होगा यह अभी वी करल होगा अनुद सब लेकर नाउट वो सब्सक्राइब है आपको करना कि हमाई वीडियो को एक लाव एक लियक कर नहीं सकती है और पहली बार आये चैनल बहभर को स्ब्सक्राइब कर देना क्योंकि आने वाली वीडियो को नौटिफिकृशन आपको सबसे पहले मिल जाए और सारे के वीडियो आप को देखने को मिल जाएं तो देखिये चलिए वीडियो को शूर से फाले हम आपको ऐसी चीज बताते हैं जब दुसले हम स्लो काय देता है फिर हम आपको यह भी बताएंगे कि गढ़ में लड़का जो होता है और लड़की कौन से बहीने में हल चल करना जो है शुरू कहे देती है तो साथा कुछ बताएंगे इस वीडियो में आपको बस वीडियो के लाष्ट टाक बने रहा है ना ठीक है? तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बताते हैं बच्चा हलचल कहता है वो अगर कम कहे दे तो क्या कहना चाहिए देखी प्रेग्नेंसी का जो लाश्ट टाइम होता है जैसे की डिलीबरी होने वाली है नमा महिना लग गया है तो उस टाइम क्या होता है बच्चे जो होता है थोड़ा श्लो कर देता है क्योंकि पेट बहुत जादा बढ़ जाता है बच्ची की लिए पेट में जगह नहीं मिल पाती है इसलिए बच्चा थोड़ा हलचल कम कर देता है बस आपको घबराना नहीं है और एक बात आपको हमेशा यार रखना है जब आपकी डिलीवरी जो तो वह बहुत तेजी से कहता है आप फील कर सकते हैं उसका सिर कहां है मो कहां है पैर कहां है इतनी तेजी से मोब कहता है इतनी तेजी से जोड़ा होती है बच्चे की तो आपको घबराना नहीं है लाश्ट टाइम आपको थोड़ी स्लो हो जाती है पर जब भी वह कहता है न तो ऐसे में आपको जो है घपराना नहीं है देखिए अगर आप को ऐसा लग रहा है आपका बच्चे जो है वो हल चल नहीं कर रहा है पहले तो कहता था पर अब नहीं कर रहा है थोड़ी स्लो कर रहा है या फिर नहीं भी कर रहा है तो आप थोड़ा सा मीठा कहा कर देख सकते अगर आपको diabetes है तो आप मिठाई जो बिल्कुल भी मत खाएगा अगर आपको diabetes नहीं है सब कुछ normal है तो आप थोड़ा सा मीठा खाकर देख सकते हैं थोड़ी मातरा में आप मिठाई खाकर देख सकते हैं तो इससे भी जो हो सकता है आपको बच्चे जो है हल चल करने लगें और दूसरी चीज आप थोड़ा सा थंडा पानी पी कर देखिए बैसे तो आपको ठ्रगनेंसी में थंडा पानी नहीं पीना है पर आप टेस्ट के लिए थोड़ा पी सकती है जिससे कि आपका बच्चा जो है वो मुमेंट करने लगे पर आपको थोड़ा सा पानी पीके चेक करना है और एक बात आपको खास धियान रखनी है जब बच्चे के हाल चल आपको कम महसोस होने लगे तो ऐसे में आपको थोड़ा रेश्ट करना है वैसे भी आपको दिन में थोड़ा अराम करना चाहिए एक दू खंटे निकालने चाहिए आपको और पहले बात आप अगर दिन में काम कर रही है तो ऐसे में आपके बच्ची की मुमेंट जो है आपको महसूस नहीं होगी तो सबसे अच्छा वैस्ट तरीका होता है बच्ची की मुमेंट महसूस करने का तो आपके आपको क्या करना है आपको बिस्ता पर आराम करना बिस्ता पर लेट जाना है रैस्ट करना है और फिर आपक अगर आपका बच्चा मूब कर रहा है तो आपको समझ जाना है आपका बच्चा पेट में एक दम हैल्दी है अगर आपको लग रहा है आपका बच्चा जो हाल चल नहीं कर रहा है सारे टिप्स आपने फॉलो करके देख लिए है फिर भी आपको बच्चा जो हाल चल नहीं कर रहा है तो आपको तुरंट हॉस्पिटल जाना है आपको बिल्कुल भी देर नहीं कर नहीं आपको तुरंट हॉस्पिटल जाना है अब आपको मैं एक बात बता दूँ अब आपको लड़का होता है वो लेट हल चल करता है पाच में महीने बाद हल चल करता है और स्लो करता है तो ऐसे में जो है लड़के होने के चांस होते हैं और लड़कियां जो होती है वो बहुत जादा चंचल होती है तो वो जल्दी हल चल करने लगते हैं तो ऐसे में जो है सुना जाता ह कि लड़की होने के चांस होते हैं आपका बच्चा जादा लेट हलचल कर रहा है बच्चे की जो हलचल है रहती है वो कम रहती है तो लड़का होता है और एक बात आपको पूरी तरह मैं किलियर कर दे रही हूं कि आप हलचल से बिलकुल भी अंदाजन नहीं लगा सकते हैं कि होने वाला बच्चा जो है वो बेवी वाई होगा या बेवी गर्ल होगे आपने बहुत सी वीडियो जो है यूटूग पर देखी होंगी कि हलचल से जान सकते हैं होने वाला बच्चा जो बेवी वाय है या बेवी गर्ल है तो हाल चल से हम बिल्कुल भी नहीं जान सकते हैं यह विल्कुल भी रॉंग है बस आपको यहीं डाउट आपकी जो थे वो मेरे को किलियर कहने थे वीडियो हेलफुल लगी है तो वीडियो को लाइक शेल और हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे कि प्रेग्नेंस से रिलेटिब पीडियो आपको हमाई चैनल के लोगते रहें फिर मिलते हैं इस पीडियों बाइप टेकर अपने ख्याल दखिए